Hello friends, welcome back to my channel. Kachori खा खा के आप बोर हो गए तो क्यों ना आज हम कचौरा बनाएं। आपने बाज़ार का तो कचौरा बहुत बार खाया होगा और उससे भी ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही हेल्दी आज हम घर पे बनाने वाले हैं। वैसे तो राजस्थान के नसीराबाद का कचौरा फेमस है, चवन्नी लाल का, तो उसी की याद दिलाने वाले हैं आज हम। तो आप हमारे साथ अंत तक जुड़े रहें। तो अपन बनाना शुरू करते हैं। कचौरा तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर टू थर्ड कप उड़द का मोगर लिया है, जो कि मैंने इसको बड़े बर्तन में ले लिया है। इसको भिगो देते हैं। दो कप फुल पानी भर कर भिगो देते हैं। अगर आपको जल्दी है तो इसको गुनगुने पानी में भिगो सकते हैं। मोगर भीगता है तब तक अपन डो तैयार कर लेते हैं। डो तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर दो कप जो घर में रूटीन वाला रोटी का आटा होता है वही लिया है। बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनाने वाले हैं कचौरा। तो मैंने ये दो कप फुल भर कर आटा ले लिया है। आप चाहे तो मैदा भी ले सकते हैं और मैं यहाँ पर आटा ही ले रही हूँ। तो इसके अंदर अब मैं हाफ टी स्पून जितना नमक ले रही हूँ, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसी के साथ मैंने अजवाइन लिया है हाफ टी स्पून जितना। इसको हाथों से क्रश करके डाल देते हैं। अब इसके अंदर मोइन डालना है, जो कि मैं यहाँ पर वन फोर्थ कप भरकर ले रही हूँ। रिफाइंड ऑयल लिया मैंने यहाँ पर, आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप अच्छे से मिक्स करें ताकि कचौरा बहुत ही खस्ता बने। देख सकते हैं इस तरीके से जब ये मोइन आ जाए तो मतलब अपना मोइन एकदम परफेक्ट है। अब अपन इसका डो तैयार कर लेते हैं। डो तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पर गुनगुना पानी लिया है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर अपने को सेमी सॉफ्ट डो तैयार करना है। मैंने ये डो तैयार कर लिया है। डो तैयार करने में मेरे को पूरा आधा कप पानी लगा है। आप थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही डो तैयार करें, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कोई आटा पानी कम सोखता है, कोई ज़्यादा सोखता है। अपने को सेमी सॉफ्ट डो तैयार करना है। देख सकते हैं इस तरीके का। अब पंद्रह से बीस मिनट इसको रेस्ट करने रख देते हैं। मोगर को भीगते हुए भी दो तीन घंटे हो चुके हैं। चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं एकदम परफेक्टली ये भीग चुका है। पहले अपन ने इसको धोया नहीं था, तो अब अपन इसको अच्छे से धो लेते हैं। आप इसको अच्छे से धोए क्योंकि बाज़ार के मोगर में बहुत पाउडर लगा हुआ होता है। इस तरीके से इसको मसल मसल के धोए, जब तक इसके अंदर वाइट पानी निकले तब तक इसको वॉश कर ले। मैंने दाल को दो तीन पानी से अच्छे से धो लिया है। देख सकते हैं बिल्कुल साफ़ हो चुकी है। अब अपने को इसको दरदरा पीसना है, पेस्ट तैयार नहीं करना है। मिक्सी के जार में डालकर इसको पल्स मोड पे एक दो सेकंड के लिए घुमाएंगे। ये देख सकते हैं मैंने इसको एक दो सेकंड के लिए घुमाया और इस तरीके से ये दरदरा पिस चुका है।
अब अपन कचौरी के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। इसके लिए मैंने गैस पर एक कढ़ाई चढ़ाई है। इसके अंदर तीन टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डाल रही हूँ। आप कोई भी ऑयल डाल सकते हैं इसके अंदर, तो आप सरसों का डालेंगे तो भी अच्छा लगेगा या मूंगफली का ऑयल डालें तो भी अच्छा लगेगा। और गैस की फ्लेम अभी मीडियम पर है। और मैंने यहाँ पर डेढ़ चम्मच दरदरा धनिया लिया, साबुत धनिया को मैंने दरदरा कूट लिया और दो तीन लौंग और पाँच छः काली मिर्च को भी दरदरा कूट लिया, ये इसके अंदर डाल देते हैं। एक दो पिंच हींग पाउडर इसमें डाल देते हैं और वन फोर टी स्पून जितना मैंने हल्दी पाउडर लिया है ये भी डाल देते हैं। अब अपन ने जो उड़द का मोगर दरदरा करके रखा है ये इसके अंदर डाल देते हैं। अपने को मोगर को बॉईल नहीं करना है, इसी तरीके से इस ऑयल में पूरा मोगर डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। हमारे चैनल पर kachori की रेसिपी भी डली हुई है, आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। ये मैंने पूरा मोगर इसके अंदर डाल दिया, इसको हल्का सा अपन मिक्स कर लेते हैं। अभी मेरी गैस की फ्लेम मीडियम पर, इसको एक दो मिनट के लिए मीडियम आंच पर ही रेगुलर चलाते हुए अपने को कुक करना है, क्योंकि कचौरे में मोगर अपने को गलावा नहीं चाहिए। कचौरे में मोगर क्रिस्पी ही अच्छा लगता है। ये मैंने इसको दो मिनट के लिए कुक किया। अब मसाले को अच्छे से बाइंडिंग और अच्छा टेस्ट देने के लिए मैंने यहाँ पर चार मीडियम साइज़ के केले को बॉईल करके इसको ग्रेट कर लिया। आप देख सकते हैं किस तरीके से है, एकदम अच्छे से ग्रेट किया है मैंने। अब जो ये ग्रेटेड केला है इस मसाले के साथ इसको भी ऐड कर देते हैं। बॉइल्ड केले को दाल के अंदर अच्छे से मिक्स कर देते हैं। एक दो मिनट मिक्स करें और अब इसके अंदर अपन मसाले डाल देते हैं। मैं यहाँ पर दो टीस्पून जितनी लाल मिर्च पाउडर ले रही हूँ, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और वन टीस्पून जितना मैंने नमक लिया है ये भी इसके अंदर डालकर अच्छे से मिक्स कर देते हैं। kachora टेस्ट में थोड़ा तीखा ही होता है, इसके लिए मैंने यहाँ पर हाफ टी स्पून जितना गरम मसाला लिया। आप चाहे तो डालें, स्किप कर सकते हैं, बट इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। खटाई के लिए मैंने यहाँ पर एक टेबल स्पून जितना नींबू का रस लिया, आप अमचूर भी ले सकते हैं। ये अपना मसाला तैयार हो चुका है। ऊपर से मैं बारीक चॉप धनिया डाल देती हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मसाला अपना बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसको अब अपने को ठंडा करने के लिए रख देते हैं। देख सकते हैं ये कैसा बना है। इसमें अपन ने पानी बिल्कुल यूज़ नहीं करा है। अब अपन डो की तरफ चलते हैं। डो को रेस्ट करे हुए भी पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। मैंने हाथों को ग्रीस किया ऑयल से और इसको हल्की सी मसाज देते थे। देख सकते हैं कैसा डो तैयार हुआ है, एकदम सेमी सॉफ्ट डो। अपने को ऐसा ही डो चाहिए।
अगर आपके डो रेस्ट करने के बाद थोड़ा टाइट हो जाता है तो पानी डालकर इसको आप लूज़ कर लें। अब इसके बॉल्स तैयार कर लिए मैंने, देख सकते हैं इस तरीके से मैंने बॉल तैयार करें। आप जिस साइज़ का कचौरा चाहिए आपको उस हिसाब से बॉल्स तैयार करें। अब अपन स्टफिंग की तरफ चलते हैं। स्टफिंग भी अपनी ठंडी हो चुकी है, इसके अपन गोले तैयार कर लेते हैं। तो स्टफिंग को हाथ में लेवे और इस तरीके से बॉल तैयार कर ले। कचौरे में स्टफिंग थोड़ी अच्छी होती है तो आप बड़ा ही बॉल तैयार करें। इसी तरीके से अपन सारे बॉल तैयार कर लेते। ये काम आप पहले करके रखेंगे तो कचौरे फटाफट बनकर तैयार हो जाएंगे। टोटल मेरे छः बॉल्स तैयार हुए। अब अपन एक बॉल ये डो का लेते हैं और इसको हाथ से इस तरीके से अपन फैलाकर पूरा बड़ा करेंगे और हथेली पे लेके इसको अच्छे से दबाएं। इसके किनारे अपने को इसी तरीके से थोड़ा पतला करना है और ये अपना इतना बड़ा कर लिया है। अब अपन ने जो स्टफिंग तैयार करके रखी है इसके ऊपर रखे बॉल को और हाथ से इसको प्रेस करें और अब इसको अपन प्लेटफॉर्म पे रखकर इस तरीके से पिंच लेते हुए प्लेट्स ले लेके इसको पैक करना है और पूरा अच्छे से पैक करें। और जो ये एक्स्ट्रा निकलेगा अब अपन इसको हटाकर नेक्स्ट टाइम कचौरा बनाएंगे तब उसमें ले लेंगे। ये अपना बॉल तो तैयार हो चुका है। अभी kachori नहीं, अपने को कचौरा तैयार करना है। इसके लिए वापस इसको हाथ में लेके जो अंदर स्टफिंग है उसको अच्छे से चारों तरफ फैला दें और इसको अपने को अभी पाटे पे लेकर हाथ से दबाएंगे तो ये अच्छे से हो जाएगा। अब मैंने इसको पाटे पे ले लिया है, इसको हाथ से ही दबावें और आप चाहे तो इसको बेलन से भी कर सकते हैं, वो भी मैं आगे बताऊंगी। ये देख सकते हैं ये अपना कचौरा बिलकर तैयार हो चुका है। अभी इसको फुलाना नहीं है, इसके लिए मैंने चाकू लिया और इसको अच्छे से दबाकर दोनों तरफ छेद हो इतना मैंने इसको छेद कर दिया, कट किया इस तरीके से। देख सकते हैं ये पूरा अच्छे से करें वरना कचौरा अंदर जाके तेल में फूल जाएगा और सारा मसाला निकल जाएगा। अब दूसरे तरीके से अपन एक और कचौरा तैयार करते हैं। मैंने एक बॉल लिया, इसको हल्का सा आटे से डस्ट किया। आप इसको ऑयल भी लगा सकते हैं। ये एक्स्ट्रा आटा अपन हटा देते हैं। अब बेलन से इसको थोड़ा सा बेल लेते हैं। ये वाला बहुत ही आसान है, आप इजीली इसको कर सकते हैं। बस इतना ही बेलना है और जो स्टफिंग तैयार है इसको ऊपर रखकर हाथों से फैलाकर अब कुछ नहीं करना अपने को, ये साइड साइड से लेते जाए और इसके ऊपर रखते जाए और उसको दबा दे। ये भी अपना बहुत ही इजीली ये तैयार हो जाता है। इसको अपन हल्का सा वापस डस्ट करें या ऑयल लगाएं और ऑयल की डस्ट करके इसको अपन अब वापस बेल लेते हैं। सेम प्रोसेस से हल्के हाथ से ही बेलें वरना स्टफिंग निकल जाएगी। ये देख सकते हैं अपना बहुत ही आसानी से ये बेल रहा है।
ये अपना तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं इसकी कैसी थिकनेस है। ये अपना दूसरा भी कचौरा बनकर तैयार हो चुका है। इसको भी वापस चाकू की सहायता से अच्छे से इसके अंदर अपन ये कट लगा देते हैं। आप चाहें तो एक कॉइन से भी इसके ये कट लगा सकते हैं, ये ज़रूरी है, वरना ये नहीं होगा तो कचौरा अंदर जाके फूल जाएगा और अंदर तेल भर जाएगा। अब मैंने साइड बाय साइड ऑयल भी रख दिया था और इसको चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं किस तरीके से ऑयल गर्म हुआ। बस अपने को इतना ही गर्म चाहिए। अपन ने जो तैयार कचौरा करा है वो इसके अंदर डीप फ्राई होने के लिए डाल देते हैं। अब अपने को लो फ्लेम पर इसको डीप फ्राई करना है। ये एक दो मिनट में ही ऊपर आ चुका है, देख सकते हैं बिल्कुल भी अंदर जाके फूला नहीं है, ऐसा ही चाहिए। इसको अपन पलट देते हैं। पलटने के लिए मैंने चिमटा लिया है। बहुत ही सावधानी से आप इसको पलटे हैं। इसको अभी और अपन लो फ्लेम पर कुक होने देते हैं। इसको पाँच मिनट हुए, इसको एक बार और पलट कर एक दो मिनट के लिए इसको दूसरी तरफ से भी कुक कर लेते हैं। ये अपना बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब अपन इसको चिमटे से निकाल लेते हैं। यहाँ पर मैंने किचन नैपकिन लिया है, इसके ऊपर मैंने इसको कचौरे को ले लिया है। एक्स्ट्रा ऑयल होगा तो निकल जाएगा। इसी तरीके से अपन सारे कचौरे तैयार कर लेंगे। ये मैंने सारे कचौरे डीप फ्राई करके तैयार कर लिए हैं। मैंने इसके साथ इमली की चटनी सर्व करी और कुछ पीस मैंने कट करके रखे हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल भी इनमें ऑयल नहीं भरा और ना ही अंदर जाके फूले हैं। चटनी के साथ ये एक बाइट आपके लिए। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी कचौरा बनकर तैयार हो चुका है। अगर आप मेरी तरीके से कचौरा तैयार करेंगे तो आपका भी बहुत ही अच्छा कचौरा तैयार होगा। इसके अंदर आपको यही ध्यान रखना है कि जब आप डो तैयार करें तो सेमी सॉफ्ट डो तैयार करें तो आपका कचौरा भी बिल्कुल ऑयल फ्री बनेगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक, शेयर और कमेंट करके बताएं। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। Thank you for watching. मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।